हाय सभी को नमस्कार। M.B.ALBAL'S MULTIPLEX multipurpose channel में आप सबका स्वागत है। आज मैं RamSetu मूवी का रिव्यू करने जा रहा हूं, चलिए शुरू करते हैं। ये फिल्म एक एडवेंचरस और रियल इवेंट पे बेस्ड है, लेकिन ये प्योरली फिक्शनल फिल्म है। सो मैं भी यहाँ सिर्फ ये इस RamSetu फिल्म का रिव्यू कर रहा हूँ, ना कि वाल्मीकि रामायण का या रियल RamSetu के बारे में मैं कुछ नहीं बोलना चाहूंगा। सो सिर्फ चलिए फिल्म पर फोकस करते हैं। सो इस स्टोरी के बारे में जानेंगे तो एक AkshayKumar जी जो हैं, जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं और एक बिजनेसमैन है, वो अपना शिप का बिजनेस के लिए वो RamSetu जो है उसे तोड़ना चाह रहा है डेवलपमेंट के नाम से, और कुछ लोग तो उसे अपोज करेंगे ही। सो उनका आस्था का मामला है, इसलिए उसे अपोज कर रहे हैं। सो बिजनेसमैन प्रूव करना चाहता है कि ये जो RamSetu है वो मैन मेड नहीं है, वो नेचुरली बना हुआ है, आ, किसी व्यक्ति ने उसे नहीं बनाया, ये प्रूव करना चाहता है वो। और आ, सरकार जो है बिजनेसमैन के तरफ ही है, लेकिन जब जनता आवाज उठाते हैं तो तब आ, सरकार तो वो बिजनेसमैन को आ, पीछे से सपोर्ट करती है। सो वो बिजनेसमैन जो अपने एक जहाज पे स्टडी करने के लिए एक आर्कियोलॉजी टीम को भेजता है, स्टडी करने के लिए वैसे नहीं कह सकते, लेकिन प्रूव करने के लिए कि ये एक नेचुरल मेड है। सो, क्या होता है आगे फिल्म में, ये RamSetu क्या AkshayKumar जी का जो कैरेक्टर है वो पहले नास्तिक होता है, वो गॉड में बिलीव नहीं करता। वो पहले आर्ग्यू करता है कि RamSetu बिल्कुल भी मैन मेड नहीं है, राम ने उसे नहीं बनाया, ऐसा वो स्टार्टिंग में कहता है वो कैरेक्टर। सो, इसलिए बिजनेसमैन ने उन, उस, उनको अपॉइंट करके आ, उस उस पॉइंट को साबित करने के लिए भेज देते हैं जहाज पर। सो, उन्होंने AkshayKumar जी ने वहां जाकर क्या वो RamSetu के बारे में रियली RamSetu मैन मेड है या वो एक नेचुरली बनाया गया है, उसके बारे में स्टडी करते हैं। वो क्या होता है और वो उनका जो इन्वेंशन है वो कहाँ से कहाँ जाके पहुंचता है, इसके बारे में होल स्टोरी है। सो, जो कुछ इंटरेस्टिंग पॉइंट्स है उसके बारे में मैं रिवील नहीं करना चाहूंगा। सो, एक कोर्ट रूम ड्रामा भी क्लाइमैक्स में आता है, ताकि एक केस चल रहा है कि, कि RamSetu को तोड़कर डेवलपमेंट करना चाहिए या RamSetu एक आस्था का मामला है, हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट है, इसलिए इसलिए उसे बचाना चाहिए, ऐसा एक आर्गुमेंट आर्गुमेंट या केस भी चल रहा है। उस केस के बारे में ही ये सब फिल्म है। फिल्म का प्लस पॉइंट के बारे में बात करेंगे तो स्टार कास्ट जो है बहुत ही बढ़िया है और जो उन्होंने अपने अपने हिसाब से बहुत ही बढ़िया एक्टिंग किया है और वो सूट भी हुए हैं उन कैरेक्टर के लिए, तो वो बढ़िया है। और Cinematography बढ़िया है। और जो स्टोरी में ऐसे हम जो हॉलीवुड फिल्म में देखते हैं जैसे जो फिक्शनल होते हुए भी वो बहुत ही बढ़िया थ्रिलर्स होते हैं, लेकिन इसमें उतना नहीं है, लेकिन थोड़ा जो जो के वो जो क्यो में जाते हैं थोड़ा उतना कुछ है थोड़ा, सो इसलिए हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा एडवेंचर जैसे कि वो ओके टाइप फिल्म में होता है वैसा एडवेंचरस है इसमें कह सकता हूँ।
वो भी एक प्लस पॉइंट है। और आर्गुमेंट जो होता है एंड में होता है, बीच में जो आर्गुमेंट होता है वो भी लॉजिकल होना चाहिए था, फिर भी थोड़ा सा वो पॉइंट, अपना पॉइंट जो वो साबित करने लगते हैं तब थोड़ा इंटरेस्टिंग लगेगा। सो यही मैं प्लस पॉइंट कहूँ। माइनस पॉइंट्स पे आप बात करेंगे तो माइनस पॉइंट यही है कि एक RamSetu का एक रियलिस्टिक मामला है, सो उसे एक फिक्शनल बना है, बनाना ही नहीं चाहिए था और हमें रियलिस्टिक वे पे हम चले गए तो इस पे एक डिसीजन एग्जैक्ट और हम बिलीव, सब बिलीव करने वाले डिसीजन नहीं ले सकते, इसलिए ये स्टोरी लाइन ही उतना अच्छा नहीं लगा, लेना नहीं चाहिए था इसको। आप आ, या अब इसे एडवेंचरस बनाना चाहिए था, जैसे कि हॉलीवुड फिल्म में बहुत ही बड़े वो फिक्शनली होते हैं, लेकिन जो हमें देखते वक्त हम, हम हमें थ्रिल लगते हैं वैसा बनाना चाहिए था, वो नहीं बना है, इसलिए मेकिंग में ये फेल हो गए हैं, इसलिए यही एक माइनस, बिग माइनस पॉइंट है। स्टोरी लाइन और मेकिंग दोनों भी कुछ भी नहीं है, इसलिए वही माइनस पॉइंट कह सकता हूँ। और दूसरा माइनस पॉइंट ये कह सकता हूँ कि आप बढ़िया सीन्स लिखते, इमोशनल सीन्स लिखते, या बैकग्राउंड म्यूजिक से उसे बढ़िया कर देते, या सॉन्ग से उसे बढ़िया कर देते, एक ये एक दूसरे एक दूसरे सीन को आप बीच में कनेक्ट कर देते तो ये बढ़िया बनता था, लेकिन वैसा नहीं हुआ है। So script is not good. Overall मुझे तो ये ओके टाइप लगा, क्योंकि मैं रेगुलर फिल्म वॉच करता हूं और मुझे रियलिस्टिक स्टोरी या लॉजिकल थिंकिंग चाहिए। यहाँ पर भी है, लेकिन वो हम स्टडी कर ही स्टडी कर कर ही जान सकते हैं क्या उन्होंने सच बताया है, क्या झूठ बताया, झूठ बताया है, वैसा हम वैसे ही फिल्म देखकर मान नहीं सकते। लेकिन सच भी हो सकता है जो उन्होंने कहा है, लेकिन उन्होंने ही कहा है सब फिक्शनल है, इसलिए मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। फिक्शनल होते हुए भी वो इंटरेस्टिंग बनाना चाहिए था, वो इंटरेस्टिंग नहीं बनाया गया है, इसलिए सिर्फ एक ओके टाइप लगा मुझे। आ, आजकल फिल्में ये हो रहे हैं कि रिलीजन के नाम पे हिट हो जाते हैं, वो फिल्म अच्छा हो या बुरा हो उसके बारे में नहीं वो लोग सोचते हैं, सिर्फ ये कंटेंट के बारे में सोचते हैं। सो कंटेंट तो RamSetu है, उसे वो एक मॉन्यूमेंट मानकर रक्षा करना चाहिए या ना करना चाहिए उसके बारे में है, इसलिए लोग जा भी सकते हैं और जाकर इसे हिट भी बना सकते हैं। सो फिल्म हिट हो या ना हो वो आ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन फिल्म कैसे बनाया हो वो फर्क पड़ता है, इसलिए ये फिल्म मुझे ओके टाइप लगा। तो आप खुद देखकर पता कर लीजिए कि आपको कैसा लगा है और कमेंट में प्लीज अपना ओपिनियन दीजिए, और मैं फिर मेरा अगले वीडियो में, अगले वीडियो में मिलूंगा। तब तक के लिए सबको बाय।